हेलो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं ये है राधा का घर और यहाँ पर अभी सुबह का टाइम है, सभी यहाँ पर सो रहे हैं। चलिए देखते हैं आज की कहानी में क्या होता है। और फिर यहाँ श्याम जाग जाता है। <laughs> सुबह सुबह मम्मी उठो, <laughs> सुबह हो गई। <laughs> खेलना खेलना गाड़ी से खेलना, ये ये चलो चलो खेलना। <laughs> अरे ये क्या, श्याम तो सुबह सुबह ही खिलौने से खेलने लगा। चलो चलो दोस्तों के पास चलो, गाड़ी खेलना है चलो। अरे ये क्या, यहाँ पर तो श्याम अकेले ही कहीं पर जा रहा है। और फिर तभी यहाँ पर श्याम अचानक से रुक जाता है। हैं? हैं? डॉक्टर डॉक्टर, सुई सुई डॉक्टर। अरे श्याम ऐसा क्यों कह रहा है? अरे यहाँ पर तो डॉक्टर और नर्स भी खड़ी हुई है। अरे डॉक्टर जी, आप मुझे बताइए कि इतने सुबह सुबह बच्चों को सुई लगाने की क्या जरूरत पड़ गई? आपने मुझे इतने सुबह सुबह किस लिए बुलाया है? अरे नर्स, तुम्हें नहीं पता है क्या, गवर्नमेंट ने कहा है कि छोटे बच्चों को सुई लगवानी है। तुम्हें पता है ना कितनी सारी डायरिया और बीमारी फैल रही है, इसलिए बच्चों को सुई लगवाना है। इससे बच्चों की इम्यूनिटी पावर और ज्यादा बढ़ेगी, समझी? इसीलिए मैंने तुम्हें बुलाया है। और इतने सुबह सुबह बच्चे अपने घर पर ही रहते हैं। अरे हाँ डॉक्टर जी, ये तो आपने बहुत ही बढ़िया सोचा। बच्चे इतने सुबह सुबह घर पर ही रहेंगे, वरना सुई के नाम से तो ये लोग यहाँ वहाँ छिप जाते हैं। बहुत ही अच्छा किया आपने, अभी तो सब अपने घर पे होंगे। <laughs> बहुत ही अच्छा है। अरे हाँ हाँ मुझे पता है, चलो अब चलते हैं जल्दी से। एक तो सर्दियों का मौसम भी चल रहा है, बच्चों को कितनी जल्दी खांसी और सर्दी हो जाती है। बच्चों की इम्यूनिटी पावर बिल्कुल भी मजबूत नहीं है। इस सुई से बच्चों की इम्यूनिटी पावर बहुत ही ज्यादा मजबूत हो जाएगी। अरे हाँ डॉक्टर जी, चलिए चलते हैं। अरे हाँ हाँ चलो चलते हैं, इस तरफ पहले चलते हैं। हाँ सुई नहीं सुई नहीं, छुपना छुपना छुपना, हाँ कहाँ कहाँ, चलो चलो भागो भागो भागो। और यहाँ पर श्याम सुई का नाम सुनकर वहां से डरकर भागने लगता है। छिपना छिपना है, सुई लगाना नहीं नहीं है, छुपो छुपो जल्दी से। है, गैया के नीचे गैया के नीचे छिपना है, है, है नहीं नहीं, छिपना छिपना। और फिर श्याम छिपने के लिए जगह ढूंढने लगता है। है हाँ हाँ खटिया के नीचे खटिया के नीचे, <laughs> छिपना छिपना है, सुई नहीं सुई नहीं, <laughs> अब ढूंढना नहीं, <laughs> सुई नहीं लगवाना। अरे ये क्या, देखो तो श्याम तो खटिया के नीचे छिप गया है। अरे डॉक्टर जी, शायद ये तो, हाँ ये तो राधा का घर है। हाँ यहाँ पर श्याम होगा, उसे भी सुई लगानी है। लेकिन श्याम सच में बहुत ही ज्यादा शरारती बच्चा है। अरे क्या सच में यहाँ पर बच्चा है क्या? चलो जल्दी से फिर सुई लगा देते हैं। अरे हाँ डॉक्टर जी, मैं पिछली बार दूसरे डॉक्टर के साथ आई थी, बहुत ही ज्यादा परेशान किया था। ये लोग जल्दी सुई लगवाते नहीं है, बहुत ज्यादा डरते हैं सुई से। अरे कोई बात नहीं, देखना मैं एकदम बढ़िया से सुई लगा दूंगी। चलो चलते हैं। हाँ हाँ चलिए चलिए चलते हैं, देखते हैं क्या होता है। <laughs> अरे ये क्या नर्स, देखो यहाँ पर तो सब लोग घोड़े बेचकर सो रहे हैं, इतनी भी सुबह नहीं है। अरे अब हम क्या करें, जल्दी से बताओ नर्स। कोई बात नहीं डॉक्टरनी जी, मैं अभी जाकर राधा को जगा देती हूँ, इसमें कोई भी चिंता लेने वाली बात नहीं है। वैसे भी राधा अपने बच्चों के हेल्थ के लिए बहुत ही ज्यादा कॉन्शियस है। अच्छा ठीक है, मैं जाती हूँ जल्दी से। हाँ हाँ जल्दी जाओ नर्स, हमें अभी बहुत सारे घर पर जाना है और बहुत सारे बच्चों को सुई लगानी है। अरे हाँ हाँ ठीक है ठीक है, मैं जल्दी से जाती हूँ। अरे चलो जाकर जगाती हूँ, वैसे मुझे अच्छा नहीं लगता किसी को नींद से जगाने में। अरे राधा, राधा सुनती हो, मैं नर्स हूँ, जल्दी से उठो भाई, उठो राधा जल्दी से। अरे कौन है इतने सुबह सुबह, क्या कहा नर्स? अरे हाँ उठती हूँ। अरे नर्स आप यहाँ पर इतने सुबह सुबह क्या बात हो गई? अरे हाँ, हम तुम्हारे बच्चे को सुई लगाने के लिए आए हैं, ये हेल्थ सेंटर से हमको नोटिस आया है कि सारे छोटे बच्चों को इम्यूनिटी का सुई लगवानी है, ठीक है ना? तो जल्दी से बताओ श्याम कहाँ पर है, हम जल्दी से उसे सुई लगा देते हैं। वैसे भी वो अभी एक साल का है, क्यों? अरे हाँ हाँ नर्स जी एक साल गई है। अच्छा ठीक है रुको, मैं अभी श्याम को लेकर आती हूँ। अच्छा हुआ आप आ गई। <laughs> चलो जाती हूँ, वैसे भी श्याम को बहुत ही जल्दी सर्दी खांसी पकड़ लेती है। श्याम, अरे अरे ये क्या है, श्याम कहाँ पर है? अरे नहीं श्याम कहाँ पर चले गया, अभी तो यहीं पर सोया था। अरे, अरे राधा जल्दी करो जल्दी करो। अरे हाँ हाँ नर्स जी बस आप थोड़ी देर रुकिए, मैं अभी आती हूँ। श्याम के पापा, श्याम के पापा उठिए जल्दी से उठिए। अरे ये क्या, श्याम तो यहाँ पर भी नहीं है, कहाँ पर चला गया ये लड़का इतनी सुबह सुबह? श्याम के पापा उठ जाइए जल्दी से, आप क्या कर रहे हैं, उठिए। कैसे घोड़े बेचकर सो रहे हैं। अरे श्याम के पापा उठ जाइए जल्दी से, आप क्या कर रहे हैं, इनको तो मेरी बात ही नहीं सुनाई दे रही। अरे क्या हुआ राधा, क्यों इतने सुबह सुबह परेशान कर रही हो? अच्छा ठीक है रुको, उठता हूँ भाई मैं, क्या हुआ? <laughs> ढूंढना नहीं नहीं, <laughs> सुई लगाना नहीं नहीं, सुई लगाना नहीं। अरे क्या हो गया नर्स, इतना टाइम क्यों लग रहा है? हमें अभी बहुत सारी जगह जाना है, दूसरे गांव में भी जाना है। अरे हाँ हाँ रुक जाइए रुक जाइए, पता नहीं राधा का बेटा मिल नहीं रहा है, पता नहीं कहाँ पर छिप गया, उसे पता तो नहीं चल गया कि हम सुई लगाने के लिए आए हैं। अरे हाँ श्याम के पापा यही बात है, अभी डॉक्टर नीचे चली जाएंगे, फिर कैसे उसे सुई लगेगा इम्यूनिटी का? क्या करूँ मैं, मिल नहीं रहा है वो, जाकर ढूंढिए ना जल्दी से। अरे हाँ हाँ राधा यहीं कहीं पर होगा, तुम बिल्कुल भी चिंता मत करो, रुको मैं अभी ढूंढता हूँ उसे, ठीक है ना? हाँ हाँ ठीक है, आप भी ढूंढिए और मैं भी उसे ढूंढती हूँ, जल्दी कीजिए वरना डॉक्टर जी चली जाएंगी, सुई नहीं लग पाएगा फिर श्याम को। चलिए जल्दी कीजिए। अरे हाँ हाँ ठीक है ठीक है, रुको मैं ढूंढता हूँ। हो ठीक है जाता हूँ, चलो देखता हूँ। हाँ हाँ श्याम के पापा ढूंढिए। अरे श्याम कहाँ पर हो तुम? अरे यहाँ पर तो सिर्फ गैया ही है, श्याम कहाँ पर गया, पता नहीं कहाँ चला गया इतने सुबह सुबह। श्याम बेटा, श्याम बेटा कहाँ पर हो तुम? आओ मैं तुम्हें चॉकलेट देता हूँ, आ जाओ श्याम। अरे श्याम के पापा रहने दीजिए, लगता है वो अपने दोस्तों के पास चला गया खेलने के लिए।
अरे अरे डॉक्टरनी जी मुझे माफ़ कर दीजिए, पता नहीं श्याम कहाँ पर चला गया सुबह सुबह उठकर, उसे मैं कब से ढूंढ रहा हूँ, मिल ही नहीं रहा है। आप प्लीज़ बाकी बच्चों को पहले लगा दीजिए, फिर शाम को बाद में लगा देना। अच्छा ठीक है, कोई बात नहीं, मैं बाद में आ जाऊंगी शाम को सुई लगाने के लिए। अच्छा ठीक है नर्स, चलो चलते हैं, खामखा इतना ज़्यादा टाइम ख़राब हो गया। चलो चलो चलते हैं, अभी तक तो हम दो चार बच्चों को ही सुई लगा दिए होते। चलो नर्स चलते हैं जल्दी से, बाकी बच्चों को भी सुई लगाना है, वरना उन्हें कानों कान खबर हो गई तो वो भाग जाएंगे। चलो चलो चलते हैं। अरे हाँ, ये तो आपने बिल्कुल सही कहा। अच्छा ठीक है राधा, हम बाद में आ जाएंगे। मुझे तो लगता है आज हमने सारे बच्चों को सुई नहीं लगाया तो हमें नौकरी से निकाल देंगे। अरे सच में ऐसी बात है क्या? मुझे माफ़ कर दीजिए, माफ़ कर दीजिए, मैं शाम को जल्दी से ढूंढ कर घर पर बैठाए रहूंगी, आप बिल्कुल भी चिंता मत कीजिए, आप जाइए काम कर लीजिए। चलिए डॉक्टर जी चलते हैं। अरे हाँ नर्स, चलो चलते हैं, जल्दी से चलते हैं, चलो चलो। ही, ही, हाँ छी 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 छी, अरे छी छी आई, छी छी आई, चलो चलो छी छी, बाथरूम जाना, बाथरूम बाथरूम, चलो चलो जाता हूँ। और यहाँ पर शाम को बहुत ही जोरों की छी छी आ जाती है। छी छी करना, छी छी, चलो चलो डॉक्टर ने गई गई, <laughs> चलो चलो छी छी। अरे ये क्या, वो रहा श्याम। अरे देखो तो इस लड़का को कितना ज्यादा शातिर है ये बच्चा। अरे डॉक्टर जी को जल्दी से रोकिए श्याम के पापा। अरे ये रहा श्याम, यहाँ पर छिपा बैठा है। अरे देखो तो लगता है इसे छीछी आई है, देखो तो जरा इसे। हो। यहाँ पर श्याम अपनी चड्डी निकालने लगता है। <laughs> छी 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 छी, बाथरूम जाना बाथरूम, चलो चलो छी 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 आई, छी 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 छी। चलो चलो जल्दी से डॉक्टर जी को रोकती हूँ। अरे डॉक्टर जी जल्दी से आइए, जल्दी से आइए, श्याम मिल गया, जल्दी से आइए। अरे चलो चलो जल्दी से चलो, कहाँ पर है श्याम? अरे वो रहा, जाइए जल्दी से सुई लगा दीजिए। अरे हाँ मैं जल्दी से लगा देती हूँ इस बच्चे को सुई। रुक जाओ बेटा, ये बस हो गया। आ, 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 सुई, सुई नहीं, सुई नहीं, आ, अरे अरे कुछ नहीं होगा बेटा, तुम बिल्कुल भी चिंता मत करो, इससे तुम्हारी इम्यूनिटी तेज हो जाएगी। ए, हे, हो गया बस। तुम तो सच में बहुत ही ज्यादा बहादुर हो। हे, हे, मम्मी पापा गंदे गंदे, मम्मी पापा गंदे, हे, छी छी आई छी छी। अरे श्याम, तुम खटिए के नीचे छिपे हुए थे और मैं तुम्हें कब से ढूंढ रही थी। तुम तो सच में बहुत ही ज्यादा शरारती होते जा रहे हो। हो, हो, अरे देखो तो श्याम को कैसे उसे छीछी लगी है और कैसे उसे सुई लगा दिया डॉक्टर जी ने। हो, अरे श्याम भी ना हो। हे, हे, पापा गंदे गंदे, पापा गंदे। अरे अरे श्याम सॉरी सॉरी। अरे बेटा ये तुम्हारे लिए ही अच्छा था, तुम्हारी इम्यूनिटी पावर तेज हो जाएगी और क्या, बहुत ही अच्छी बात है। अच्छा ठीक है राधा, हमने तुम्हारे बच्चे को सुई लगा दी है, अब हम चलते हैं, हमें बहुत ही ज्यादा काम है, ठीक है ना? हाँ हाँ डॉक्टर जी आपका बहुत ही ज़्यादा शुक्रिया है। ठीक है आप जाइए, आप अपना काम कर लीजिए, मुझे माफ़ कर दीजिए, देरी हो गई मेरी वजह से।
और हाँ आप आगे की ही गली में चले जाइए, वहाँ पर चिंकी का घर है और चंदा दीदी का भी घर है, उनके घर में भी बच्चे हैं। अच्छा ठीक है, तुम्हारा शुक्रिया। हाँ हाँ डॉक्टर जी चलिए चलते हैं, जल्दी करते हैं, बहुत ही देर हो गई है। और यहाँ पर डॉक्टर और नर्स जाने लगती हैं। चलो चलो। ए छी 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 आई छी छी जो जो की। अरे राधा जल्दी करो, उसे छी छी आया, जल्दी से उसे बाथरूम में लेके जाओ, क्या कर रही हो तुम? अरे हाँ हाँ श्याम के पापा लेकर जाती हूँ, चलो चलो श्याम। दोस्तों अगर आपको हमारी कहानी अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। Thank you for watching this video.